आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Aadhar Card Se Phonepe account kaise banaye. जैसे कि आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, फिर भी आप अपना आधार कार्ड से इजीली Phonepe account create कर सकते हो। इस वीडियो में आपको step by step complete process बताने वाला हूं। Then इसके लिए आपको वीडियो को फुली वॉच करना होगा।
और आपसे
एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो को लाइक करना। सो गाइस चलते हैं वीडियो करते स्टार्ट। अब आप जो वीडियो देख रहे हो then यहाँ पर आपको टाइटल्स के नीचे मोर का एक ऑप्शन होगा, then इस पर आपको क्लिक करना और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा।
आठ
अब यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा ऐप लिंक, then इस पर आपको क्लिक करना।
जैसे
आप लिंक पर क्लिक करते हो then ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके प्ले स्टोर में। यहाँ से आपको प्ले स्टोर से फोन पे ऐप को इंस्टॉल कर लेना। जैसे मैंने इस ऐप को ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल कर लेने के बाद then यहाँ से आपको ओपन पर क्लिक करना। लाइक कुछ इस तरह से आपके सामने फोन पे ऐप ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंटर your mobile number, यानी कि यहाँ पर अब आपको अपने बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर करना होगा। जो आपके बैंक अकाउंट में लगा वही मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर करना। जैसे आप इंटर करते हो, इंटर करने के बाद then नीचे आपको प्रोसीड पर क्लिक करना। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लाइक कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ से आपको इन परमिशंस को अलाउ कर देना होगा। जैसे आप परमिशन को अलाउ कर देते हो then यहाँ पर आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा और यहाँ से आपको फिर से परमिशन को अलाउ करना होगा। लाइक कुछ इस तरह से आपके सामने फोन पे ऐप का होम पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे हो। अब आपको सबसे पहले अपना बैंक ऐड करना कंपलसरी है। बैंक कैसे आप ऐड कर सकते हो, then इसके लिए अब आपको कॉर्नर पर एक प्रोफाइल का आइकन होगा, then इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर आप क्लिक करते हो then यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड में एक ऑप्शन होगा बैंक अकाउंट का, then इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप बैंक अकाउंट पर क्लिक करते हो then यहाँ पर लाइक कुछ इस तरह से आपके सामने टोटल बैंक्स ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ पॉपुलर बैंक्स देखने को मिलेंगी। अगर आपका बैंक पॉपुलर बैंक्स में शो होता है तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। अदरवाइज नीचे आपको देखने को मिल जाएगा ऑल बैंक्स, यहाँ से आपको अपना बैंक खोज लेना। जैसे आप अपना बैंक सेलेक्ट कर लेते हो then यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना और यहाँ से आपका बैंक अकाउंट फाइंड किया जाएगा। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ से मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। ऐड हो जाने के बाद लाइक कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपकी बैंक की डिटेल ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको अपना बैंक डिटेल चेक कर लेना होगा। Then नीचे आपको देखने को मिलेगा सेट यूपीआई पिन, then इस पर आपको क्लिक करना। जिस पर आप क्लिक करते हो अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन होगा आधार नंबर के थ्रू आप अपना यूपीआई पिन क्रिएट कर सकते हो एंड सेकंड ऑप्शन होगा एटीएम कार्ड के थ्रू। तो आपके पास एटीएम कार्ड तो है नहीं, यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। जैसे आप फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करते हो then नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा verify Aadhaar number, this is required to securely set your UPI pin. यानी कि यहाँ पर अब आपको अपने आधार कार्ड के स्टार्टिंग के सिक्स डिजिट इंटर करना होगा। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, enter the first six digit of Aadhaar number. तो यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड के स्टार्टिंग के सिक्स नंबर इंटर करना होगा। लाइक कुछ इस तरह से आपको भी अपने आधार कार्ड के स्टार्टिंग के सिक्स डिजिट इंटर करने, then नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना और यहाँ से आपको परमिशन को अलाउ कर देना होगा। जैसे आप परमिशन को अलाउ कर देते हो then यहाँ से एक आधार ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर आपको इंटर करना होगा।
आपके पास
यहाँ पर आपको डन पर क्लिक, अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा enter six digit bank OTP, यानी कि यहाँ पर अब आपको अपना बैंक ओटीपी इंटर करना होगा।
करना
लाइक कुछ इस तरह से आपको भी अपना बैंक ओटीपी इंटर कर लेना, then आपको फिर से डन पर क्लिक करना। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेट सिक्स डिजिट यूपीआई, यानी कि यहाँ से अब आपको अपना सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन क्रिएट कर लेना। जैसे मैं अपना यूपीआई पिन इंटर कर लेता हूँ, यहाँ पर जो भी आप अपना यूपीआई पिन बनाना चाहते हो वो आपको इंटर कर लेना। जैसे आप इंटर कर लेते हो यहाँ से आपको डन पर क्लिक करना। जैसे आप डन पर क्लिक करते हो then यहाँ पर अब आपको देखने को मिलेगा confirm six digit UPI pin, यानी कि फिर से आपको वही यूपीआई पिन कंफर्म कर देना जो यूपीआई पिन आपने पहले इंटर किया है। जैसे आप कंफर्म करते हो then यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना। जैसे आप डन पर क्लिक करते हो अब आपको कुछ समय के लिए वेट करना और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूपीआई पिन is set. तो यहाँ से आपका इस तरह से यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो जाएगा, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे हो। Then यहाँ से अब आपको टोटली बैक कर, यानी कि आपको फ़ोन पे ऐप की होम स्क्रीन पर आ जाना। यहाँ से आप जैसे किसी को पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो या मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हो या आप बैंक बैलेंस चेक करना चाहते हो तो अब आप इजीली कर सकते हो। जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपना बैंक बैलेंस कैसे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको चेक बैंक बैलेंस का एक ऑप्शन होगा, then इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना, सेलेक्ट करने यूपीआई पिन आपने अभी क्रिएट किया वो यूपीआई पिन यहाँ पर आपको एंटर करना।
जो
जैसे आप इंटर करते हो then आपका बैंक बैलेंस सक्सेसफुली देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अपना फ़ोनपे का अकाउंट आधार कार्ड से क्रिएट कर सकते हो। जैसे मैंने आपको लाइव प्रूफ के साथ बता दिया, अब आपको वीडियो को लाइक करना। मिलते।